आज हम आपके पास एक और तरह की चटनी लेकर आए हैं जो की सर्दियों में ही बनाई जा सकती है क्योंकि जो चने के पत्ते हैं वो सर्दियों में ही अबलिबल होते हैं आप इक आए देख सकते हैं इस ट्यप से चने के पत्ते होते हैं वाइट प्लेट पर आपको Sकर में दिखा रही हैं यहरón इस ट्यप्राइब कर हमて यह होне आपको साफ कर लिए हो दो कर आए दोकर ट्रेने ननीсть91 फ में लिए हैं 2-3 टेबल स्पून हम दही लेंगे कर्ड जो खटी है थोड़ी सी वह में यूज़ करनी है तो ग्रीन चिली लेंगे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम जादा कर सकते हैं 1-4 टीस्पून जीरा है सॉल्टेस पर टेस्ट है और क्योंकि यह लेसन की जो कलियां है वह छोटी है इसलिए मैंने फोर ली है आप थ्री यूज़ कर सकते हैं बस केवल इनी इंग्रेडिंस से हम यह फटाफट बनने वाली चट्नी बनाते हैं यह मैं ग्राइंडर जार ले लूँगी इसके अंदर है जरूर बनाईएगा और इजी है सॉल्ट डाल दिया है और सबसे लास में हम अब इसमें यह पत्ते जो हैं जो हमने साफ करके रखे हैं इनको डाल देंगे बिल्कुल फ्रेश लेना है हमें और वन टेबल स्पून के करीब पानी डाल के हम ग्राइंड करेंगे क्योंकि कु यह देखिए यह चटनी है पिस गई है अब हम एक बार इसमें कर्ट डालकर एक ही बार चलाएंगे चुद्यू आलड़ेडी पिसी हुई है चटनी और यह देखे इस टाइप से हमारी दर्दरी सी चटनी बन कर त्यार है कितना सुंदर कलर है और बहुत यमी है इस सेज़ पर आप नमक चेक कर लिजे अगर कम या ज्यादा है तो आप एड कर सकते हैं कोई चीज करना चाहें तो सकिप कर सकते हैं यह देखिए अब हम इसकी प् कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी है तो बहुत जटपट बनने वाली हेल्दी चटनी आप पराथे के साथ पूरी के साथ चपाती के साथ या फिर पकोड़े के साथ किसी के साथ भी यूज़ कर सकते हैं थेंक्यू वेरी मच फॉर वाचिंग झाल